शारुक खान ने भी रुख किया है अक्शन थ्रिलर्स की तरफ S.R.K. ने साइन की है साउथ के प्रसिद डिरेक्टर S. शंकर के साथ एक फिल्म सिवाजी दे बॉस फिल्म के डिरेक्टर S. शंकर और शारुक लंबे समय से सोच रहे थे कि वो साथ काम करेंगे और अब लगता है कि वो शुब घड़ी आ गई है और दोनों तयार है कुछ नया करने के लिए शारुक खान ने अपने फिल्मी करियर में तरह तरह की भूमिकाई निभाई हैं जहां एक तरफ डर में उन्होंने निभाई एक खलनाई की भूमिका वहीं दूसरी तरफ दिल्वाले दुलन्या ले जाएंगे ने दिया उन्हें एक रोमैंटिक हीरो का खिताब तो चमतकार और बाच्छा में उनकी गुद-गुदाती कॉमेडी देखने को मिली और अब एस शंकर की फिल्म में शारुक नजर आएंगे एक अक्शन हीरो के अफ्तार में लंबे समय से शारुक की एस शंकर के साथ काम करने की दिली खवाईश थी और अब लगता है शिवाजी द बॉस की धमाकेदार परफॉमेंस के बाद ये चाहत और भी बढ़ गई होगी इसी के चलते शारुक ने एस शंकर के साथ काम करने का फैसला लिया है मगर इस फिल्म की शूटिंग को शुरू होने में हैं काफी वक्त बाकी क्योंकि शारुक इस समय लगे हैं अपने बाकी प्रोजेक्स को पूरा करने में एस शंकर साथ के जाने माने डिरेक्टर हैं और उनकी फिल्म शिवाजी द बॉस ने सारे इंडियन टिकेट सेल्स रिकॉर्ट्स तोड़ दिये हैं जेंटल्मन, इंडियन और इश्वर्या बच्चन की पहली फिल्म जीन्स जैसे प्रोजेक्स भी हैं उनके नाम शंकर ने अनिल कपूर और रानी मुखर्जी स्टार नायक भी डारेक्ट की थी जो दक्षन की मुधलवन की रीमेक थी तो अब दक्षन के दिगज डिरेक्टर और हिंदी सिनिमा के किंग खान का ये कॉंबिनेशन जरूर करेगा धमाल चित्रा लंगे, जूम, मुंबाई